हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? Cook with Annaanjali में स्वागत है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि मेरी जो मूंगफलियाँ हैं ये कितनी अच्छी तरीके से भूंज के निकल गई हैं। इसके लिए मैंने, मेरे पास है ये क्या बोलते हैं इसको, air fryer. तो इसके लिए ना जो हमारा ये लगाने वाला होना चाहिए सॉकेट, क्या बोलते हैं <laughs> मुझे नहीं पता, आप बता देना कमेंट में। ये हाई वोल्टेज का होना चाहिए क्योंकि ये थोड़ा हाई वोल्टेज वाला होता है, नहीं तो ये ना बर्स्ट हो सकता है। इलेक्ट्रिक वाला चीज़ों से ना दूरी रहना चाहिए, ठीक है। तो अब इसमें क्या क्या मोड है, बहुत सारे मोड है इसमें। अवन टाइमिंग है, ये है टेम्परेचर सेल्सियस में है, 220 डिग्री तक चला जाता है ये। साथ ही साथ इसमें फंक्शंस है, air fryer बेक है एयर फ्राई के साथ, फिर नॉर्मल बेक है, टोस्ट है, बॉयल है, ब्रॉयल है एयर फ्राई के साथ, और वार्म है, ठीक है। ब्रॉयल जो चिकन विकन बनाते हैं ना, उसके क्रिस्प करने के लिए, स्किन उसके लिए यूज़ होता है। टोस्ट तो पता ही है, बेकरी भी पता है आपको। air fryer यानी कि हवा में टोस्ट करना। और हम टोस्टर में ना ये जो टेम्परेचर है ना, इससे भी टोस्टर के लिए है, ठीक है। अब मैंने इसको जल्दी जल्दी आपको बता दिया है, आपको डिटेल रिव्यू चाहिए तो बता दीजिएगा। मैंने अभी अभी ख़रीदा है इसको। इसमें ट्रे आती है, बहुत सारी चीज़ें आती है। अभी तो मैं आपको कुछ ही चीज़ें दिखा रही हूँ क्योंकि मैं आपको मूंगफली भूनना सिखा रही हूँ इसमें, और बहुत अच्छे तरीके से भूंज के निकलती हैं। तो मैंने जो ये ट्रे है इसको नीचे रख दिया है। इसमें ना जितना भी तेल वेल गंदगी रहती है वो उसमें गिर जाती है। अभी ना ये बहुत नाजुक है दिखने में, तो ये अच्छा दिखाता है कि हमारा इसमें air fryer हो जाएगा, टोस्ट हो जाएगा अच्छे से, पर ये जो हमारी ये मशीन है ना, ये बहुत नाजुक रहती है, तो इसको आराम से यूज़ करना पड़ता है। इसका मटेरियल मेरे को थोड़ा सा ना कमज़ोर टाइप का लगा, खास करके ये जो इसका ये हैंडल है ना, ये अगर आपने इसको हल्का सा ऐसा ढीला ढीला छोड़ दिया ना तो ये घूमते घूमते पूरा खुल जाएगा और अंदर का सामान बाहर गिर जाता है, ठीक है। अब इसको फंसाने के लिए इसमें से रॉड दी जाती है और रॉड के साथ साथ इसमें नट देते हैं इसमें। तो मैं भी फर्स्ट टाइम ही कर रही हूँ सीखते सीखते, तो दो दिन बाद तो आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे पकाते हैं करके, ठीक है। तो फिर जब आप सीख जाओगे पकाना, फिर उसमें आपको टेम्परेचर पता नहीं चलेगा कैसे बनाते हैं। तो ये मैं जो मूंगफली की आपको रेसिपी बता रही हूँ वो बिल्कुल परफेक्ट है। इतने टेम्परेचर में बहुत अच्छी कुरकुरी निकलती है अपनी मूंगफलियाँ, ठीक है। तो ये देखिए ऐसे स्क्वायर टाइप का रहता है, इसको ऐसे अंदर से इसमें डाल देते हैं हम। तो मैं आपको बता रही थी जो मूंगफली का टेक्सचर है, जैसे कि अपन बाज़ार में मिलती भुंजी हुई, बिल्कुल मिट्टी में जो भूंज के देते हैं, सेम वैसे ही भुन जाती है, बिल्कुल करारी, बिल्कुल मस्त। तो एक मतलब ये मेरे को अच्छा लगा इसमें कि एक बार में आप सीख जाओ सही टेम्परेचर <laughs> तो फिर आपका ये अच्छे से बन के निकल आता है। ये मैंने इसको अंदर डाल दिया है रॉड। अब इसको मैं देखिए आप ये दिख रहे हैं ना, इसमें नट लगा दूंगी। आप जितना टाइट लगाएंगे अच्छा है, ताकि उसमें गोल गोल घूमने में उसकी आसानी होगी। ये नट इतने छोटे छोटे से अगर घूम जाए ना तो ये आपका ये पूरा इंस्ट्रूमेंट बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। ये अलग से ही आते हैं ऐसे ओपन ओपन, ठीक है। तो आप इसको आराम से रखिएगा और हो सके तो इसको उसमें हमेशा के लिए लगे रहने दीजिएगा, क्योंकि ये नट दूसरे और किसी में I think use नहीं होते अभी तक मैंने जितना देखा है, इसी वाले में ही यूज़ होते हैं। तो मैं इसको हमेशा ऐसे ही लगे रहने देती हूँ, अदरवाइज़ नहीं तो नट घूम गए तो फिर ये गया हमारा।
तो देखो लगाने में दिक्कत जा रही है, शूटिंग भी करो साथ में लगाओ भी तो थोड़ा देखना पड़ता है कि कौन से एंगल से देखो लगाना पड़ेगा। ऐसे फिसल रहा था, बहुत छोटा सा है ना ये, इसलिए दिक्कत जा रही थी। तो मैंने इसको अच्छे से लगा दिए हैं। अब मैं इसको बिल्कुल सेंटर में रखूँगी ताकि जब ये गोल गोल घूमेगा ना तो ये हर तरीके से ना सही ढंग से घूमे। तो हो सके तो अपनी जाली को बिल्कुल बीच में रखिएगा। अब इसको अच्छे से बिल्कुल टाइट करके मैंने इसको अच्छे से इसको पैक कर दिया एक साइड का। ये देखो मस्त लग रहा है ना। <laughs> दूसरे साइड को भी मैंने बिल्कुल टाइट करके ऐसी जाली को लगा दिया है। ये देखो ये साइड का भी लगाना ज़रूरी है, पता चले नहीं तो हमारी <laughs> मशीन बीच में ही अलग से ही हो जाए। और हाँ, जो हमारा ये एयर air fryer है ना ये, तो ये जब घूमता है ना तो अगर हम नॉर्मल बेकिंग भी करेंगे ना तो उसका जो अंदर की रॉड है ना, जो एक रहता है मैं आपको दिखा दूँगी, वो ऐसे घूमते ही रहेगा, घूमते रहेगा, चाहे आप बेक करो चाहे आप कुछ भी करो, तो ठीक है, तो हमेशा घूमते ही रहेगा और उसमें हल्की सी आवाज़ आती रहेगी। ये इसका मुझे थोड़ा ड्रॉबैक लगा तो मैंने आपको अभी बता दिया। चलो ये देखो, ये रहता है साथ साथ हैंडल रहता है। अभी तो ठंडा है ये, अदरवाइज़ इसको ऐसे उठाने में काम आता है। और हो सके तो इसे दबा के इसको यूज़ करिएगा जब हम निकालते हैं तो, ठीक है। ये देखिए ऐसे फंसा लीजिए और इसको उठा लीजिए। <laughs> देखने में तो अच्छा लग रहा है, मस्त मस्त। पर इसमें कोई जब हैवी चीज़ होती ना, जैसे कि मूंगफली मैंने इसके अंदर डाली थी, तब अच्छा बाहर समझ में आता है कि कितना <laughs> हैवी है करके, ठीक है। तो ठीक है, नाजुक सा है ये, पर भूनसा बहुत सही है। ये देखो अब मैंने मूंगफलियाँ ले ली है। वाइट वाली मूंगफली जो होती है ना, भूनने के बाद बहुत टेस्टी लगती है। आप लाल भी ले सकते हो, आपकी मर्ज़ी, छोटी बड़ी जैसी लेना हो, पर मुझे इसका स्वाद बहुत टेस्टी लगता है भूनने के बाद, बिल्कुल परफेक्ट, ठीक है। तो इसको अच्छे से मैंने इसमें डाल दिया है, ढेर सारा मैंने <laughs> क्या किया पूरा ही डाल दिया है। अब मुझे कैसे पता ये कि ज़्यादा वेट सहने के बाद ढक्कन खुल जाता है, क्योंकि इसमें मैंने पूरा भर दिया था, ठीक है। तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपका जो ये ऊपर ये जाली लग रहा है ना, ये बिल्कुल अच्छी तरीके से फिट हो जाए। अगर नहीं फिट होता ना तो थोड़ा सा इसको ना रॉड को आप थोड़ा सा मतलब उसका जो सामने का हिस्से का रॉड है उसमें जाली का, वो थोड़ा सा खींच के आगे कर देना ताकि वो थोड़ा उस हुक में अच्छे से बैठ जाए। आप समझ जाओगे जब आप खरीदोगे तो, ठीक है। अब मैं आती हूँ अपने इस Agaro air fryer की तरफ। अब देखो इसको खोल दिया है। अब मैंने ये देखो इसमें रहता है स्क्वायर वाला, वो जो है ना वो डंडी हमारी थी, वो इसके अंदर जाएगी और सामने वाला जो रहता है वो ऐसे ही रहता है। वो जो हमने दिखाया ना उंगली ये साइड में कि स्क्वायर वाला है, वो हमेशा घूमता रहेगा, चाहे आप कुछ भी पका लो उसके अंदर। अब शूटिंग के साथ साथ फ़ोन नहीं पकड़ पा रही थी तो मैंने फ़ोन साइड में रखा था और इसको मैंने अच्छे से फिट कर लिया था पहले। ये देखो ये हमेशा आपको घूमता हुआ मिलेगा, चाहे आप कुछ भी बनाओ, बेकिंग करो या कुछ भी करो, चाहे आप उसको एयर फ्राई करो।
ठीक है, तो ये गोल गोल घूमेगा ये। अब मैंने ट्रे रख दिया है। ट्रे इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है और हमेशा रखना उसको। जब भी कुछ भी चीज़ हम इसमें पकाते हैं ना तो उसका रेसिड्यू या फिर जो कचरा होता है वो नीचे गिरता ही गिरता है, क्योंकि हवा में से उड़ता रहता है ना वो, इसलिए तो वो रखना ज़रूरी है ट्रे। अब मैंने टेम्परेचर ले लिया है इसका, मैं इसमें पंद्रह दिखा रही हूँ पर <laughs> मैंने दस मिनट के लिए इसको और पकाया था, यानी कि आप इसको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए पकाना। इतनी सारी मूंगफली को टेम्परेचर रखना है इसका वन सिक्सटी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये देखो ये घूमना चालू कर दिया ना, टेम्परेचर वन सिक्सटी पे ले आई थी मैंने, air fryer मोड पे रख दिया था। तो ये देखिए ये अपना अच्छे से घूमने लगा है। air fryer मोड में ही घूमता है, अदरवाइज़ आप कोई और उसमें रखोगे ना तो वो नहीं करेगा, ठीक है। जैसे कि मैं दिखाती हूँ आपको बेक मोड पे, ये बेक मोड में गया, ये देखो नहीं घूम रहा है ना, हाँ अब air fryer मोड में ये घूम रहा है, यानी कि आप कुछ भी पकाओगे ना तो वो ऐसी आवाज़ उसमें आएगी ही आएगी, ऐसे चूचू चूचू करता है जब भी घूमता है तो, ठीक है, समझ गए आप। हाँ मतलब समझ जाओगे आप धीरे धीरे यूज़ करोगे तो, जब खुद <laughs> आता है ना समझ में तो फिर धीरे धीरे समझ में आ ही जाता है, जब खुद के पास चीज़ें आ जाती हैं तो। बहुत गलती की है, बहुत चीज़ें जलाई हैं ताकि धीरे धीरे ना आदत नहीं ना ये सब चीज़ें <laughs> नई नई मशीनें यूज़ करने की, कोई बात नहीं। तो अब मैंने इसमें ले लिया है, ये रख दिया है अच्छे से, अब भूंज रहा है और इतने टेस्टी कुरकुरे तरीके से भूनता ही। देखिए मैं दिखाई थी ना आपको, ये हवा जो इसके अंदर चल रही है, पूरा कचरा नीचे आ गया है, उसमें टाइमर हमारा बचा हुआ है इससे पाँच मिनट, अच्छे से पूरी कुरकुरी हो जाएंगी हमारी मूंगफली। देखो कचरा नीचे गिर के आ रहा है ना, और वो अंदर हवा इतना तेज़ है गरम गरम कि वो अंदर ही अंदर घूमने लगा है, ठीक है। अब एक बात याद रखना, अंदर का टेम्परेचर बहुत हाई है, आप उसके अंदर अपनी उंगलियां मत डालना। हाँ ये रही मैं, चलो इसका खोलने का टाइम आ गया है। अब ये बहुत टेम्परेचर गर्म है तो इसका देखो अपने रॉड था, उस रॉड से पकड़ेंगे। जब मैं इसको फर्स्ट, मैं आपके सामने ही है फर्स्ट टाइम पकाई थी, वह मुझे इसका टेम्परेचर पता था कैसे देखना है, ठीक है। अब एकदम से ना ये इतना भारी लगा मुझे, <laughs> मैंने कहा ये क्या हो गया। <laughs> तो इसको फिर मैंने निकाला उसको और फिर देखो बिल्कुल मस्त तरीके से बन गया है हमारा। बहुत गर्म है, इसको छूना मत, नहीं तो जलोगे पक्का, ठीक है। अब मैं इसको देखो इसको बंद कर दूंगी, इतना सारा कचरा निकला है इसमें, ढाक देंगे इसको, हाथ मत डालना इसमें, गर्म है बहुत टेम्परेचर। ऐसे ही Agaro air fryer की और सारी आपको रेसिपीज चाहिए, air fryer की रेसिपी चाहिए तो मुझे बताना। बटन बंद करना ज़रूरी है, इसको बंद कर दिया है। अब मैंने जो अपनी मूंगफलियाँ हैं इस पर रख दी हैं, बिल्कुल मस्त कुरकुरी कुरकुरी निकल के आएंगी। अभी भी बहुत गर्म था पर मैंने आपको दिखाने के लिए ऐसे खोल दिया है। मस्त, बिल्कुल नमक वमक कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, इतना हेल्दी लगा मुझे ये तरीका, इससे बहुत सारी रेसिपी बन जाएंगी। अब परफेक्ट कैसे भुंज गया है पता कैसे चलेगा, ये हमारी मूंगफलियाँ है ना अपना बिल्कुल ऐसे मुंह खोल देंगी, ठीक है।
तो आप उसको 20 से 25 मिनट तक के लिए रखिएगा 160 160 डिग्री में, तो आपका अच्छे से मूंगफली भुन जाएँगी। तो मेरी रेसिपी जल्दी से बन के निकल गई है, पंद्रह से बीस मिनट लगा था, सीखना पड़ता है यार, तो सीखते सीखते बस होता चला जाता है। अभी मुझे इसमें बेकिंग सीखनी है और टोस्टिंग सीखनी है, बहुत कुछ सीखना है। फिर मिलते हैं।